Good morning friends, my name is Chandravardhan and I welcome you all to Study for Civil Services, one of the India's leading educational platforms. दोस्तों, bpsc का Result कल आने की पूरी संभावना थी। कैलेंडर के हिसाब से 14 तारीख का डेट दिया गया था, लेकिन फिर से एक बार bpsc ने निराश किया और Result नहीं आया। अभी तक जो फाइनल आंसर की है वो भी जारी नहीं किया। हमें लगा कि शायद Result के साथ आएगा, लेकिन कैलेंडर जारी क्यों करते हैं? कैलेंडर जारी क्यों करते हैं जब उसको फॉलो ही नहीं करते हैं? अतुल प्रसाद जी ने जब एग्जाम लिया था 67th bpsc का, बहुत अच्छे से लिया था, हम सब लोगों ने मिलकर तारीफ भी की थी, बहुत कड़ाई से एग्जाम हुआ, कोई भी पेपर लीक का मामला सामने नहीं आया, कहीं से भी कोई भ्रष्टाचार का मामला अभी तक सामने नहीं आया। तो हम लोगों ने बहुत तारीफ की थी, हम लोगों को लगा था कि bpsc सुधर गया है, अतुल प्रसाद बहुत अच्छे डायरेक्शन में ले जा रहे हैं bpsc को, लेकिन अब फिर से मन में शंका उभरने लगी है कि क्या bpsc सुधरने वाला है। इसीलिए मैंने लिखा है bpsc ना ही सुधरी। कुछ सवाल हैं जिनका जवाब अतुल प्रसाद जी को देना चाहिए। सबसे पहले चलते हैं bpsc की गलती क्या है। bpsc की गलती क्या है? पहला गलती तो उनका यही है, उन्होंने फाइनल आंसर की जो है वो नहीं दिया। हर बार bpsc फाइनल आंसर की देती थी ऑब्जेक्शन के बाद, इस बार फाइनल आंसर की भी नहीं जारी किया गया है। ये बिल्कुल जारी करना चाहिए था उनको। तो सबसे पहला तो यही एक शिकायत है। दूसरी शिकायत ये है कि bpsc कैलेंडर जारी क्यों करते हो भैया, जब बदल भी देते हो लेकिन फॉलो नहीं करते हो। तो ये दूसरी बड़ी शिकायत है उनसे। और तीसरी बड़ी शिकायत है कि भैया 67th mains का जो डेट आपने टेंटेटिव दिया है 29 दिसंबर, क्या उसमें एग्जाम हो जाएगा? क्योंकि अभी तक तो Result भी नहीं आया, मात्र 45 दिन, 45 दिन से भी कम बचे हुए हैं bpsc मेंस को, अभी तक Result नहीं आया है। Result आएगा उसके बाद bpsc मेंस का फॉर्म भरा जाएगा, उसमें लोग, कई लोग अपना ऑप्शनल बदलेंगे, कई लोग लैंग्वेज बदलेंगे, क्या-क्या होगा, उसके बाद फिर टाइम कितना मिलेगा। जो लोग मान लिया एश्योर है, जो Cut off से बहुत ऊपर है, जो एक्सपेक्टेड Cut off है उससे बहुत ऊपर है, जो सिक्योर अपने आप को समझ रहे हैं कि भैया मेरा तो होना ही है, वो मान लिया तैयारी कर दिए हैं। लेकिन जो लोग बॉर्डर पर है, बॉर्डर लाइन पर अटके हुए हैं, जिनके मन में संशय है कि मेरा होगा या नहीं होगा, आठ आठ क्वेश्चंस जो बदले जा रहे हैं, जो प्रभात खबर के हवाले से खबर आई थी, आठ आठ क्वेश्चन बदले गए हैं, तो बहुत सारे लोग जो बॉर्डर लाइन पर हैं वो निकल जाएंगे बाहर, या फिर बहुत सारे लोग जो बॉर्डर लाइन से थोड़ा सा नीचे हैं वो ऊपर पहुंच जाएंगे और Cut off पार कर जाएंगे। तो बहुत सारे छात्र ऐसे हैं और ऐसे छात्रों की संख्या बहुतायत में है जो कि संशय में होंगे कि भैया मेरा होगा या नहीं होगा। तो वो लोग तो इसी आशा में अटके हुए होंगे ना, Result आएगा उसके बाद तैयारी शुरू करेंगे। तो 40 दिन में bpsc मेंस का सिलेबस क्या कंप्लीट करना मतलब हलवा है क्या? हलवा तो नहीं है। तो फिर वो ऐसे छात्रों के लिए मात्र जो 40 दिन का प्रिपरेशन का टाइम मिल रहा है bpsc मेंस का, क्या यह उचित है? नहीं है। तो bpsc से सवाल ये भी है, ये बहुत ही घटिया काम कर रहे हैं जो अतुल प्रसाद जी कर रहे हैं, ये ऐसा आयोग को नहीं करना चाहिए। रिजल्ट टाइम पर जारी कर देना चाहिए और जो मेंस का एग्जाम है उसका डेट भी फाइनल बता देना चाहिए कि भैया ये होगा ये नहीं होगा। तो अब कुछ सवाल है जो कि जवाब उनको देने चाहिए। इन चीज़ों पर सवाल उठ रहे हैं भैया, कैलेंडर क्यों जारी किया जाता है जब फॉलो नहीं किया जाता है? सबसे पहला तो यही है, आप बार बार कैलेंडर जारी करते हो, छात्रों के मन में आशा जाग जाती है, वो भविष्य का अपना प्रोग्राम बना लेते हैं, आपके कैलेंडर के अकॉर्डिंग छुट्टियां कैंसिल कर देते हैं, पटना में रहने का प्रोग्राम पोस्टपोन कर देते हैं या फिर रहना शुरू कर देते हैं। कितना खर्चा होता है, किस तरीके से छात्र रहते हैं पटना में और अन्य शहरों में तैयारी के लिए, ये आपको क्या पता। कोचिंग ज्वाइन कर लेते हैं, आपके कैलेंडर के आधार पर कोचिंग ज्वाइन कर लेते हैं, फिर आप एग्जाम पोस्टपोन कर देते हो या कैंसिल हो जाता है या फिर धांधली हो जाती है, तो फिर उनके ऊपर क्या गुजरती है। जो माँ बाप इतना कमाई, अपना गाढ़ा कमाई का पैसा उनको देते हैं पढ़ाई के लिए, और वो जो छात्र दिन रात लगे रहते हैं पढ़ाई में, खिचड़ी खा करके और ये चोखा खा करके और जैसे तैसे रोटी तक खाना नसीब नहीं होता है, चावल उबाल लेते हैं और किसी तरीके से पेट भर लेते हैं, और कितनी मेहनत से वो लोग रात रात भर पढ़ाई करते हैं, उनका जरा सा तो ख्याल करना चाहिए ना आपको। ऐसे छात्र बहुतायत में है, अधिकतर छात्र ऐसे ही मिलते हैं जो गरीब घरों के होते हैं, आकर के पटना में जैसे तैसे तैयारी करते हैं। तो आपके कैलेंडर के अकॉर्डिंग वो अपना शेड्यूल बना लेते हैं और आप जो है कैलेंडर ही फॉलो नहीं करते हो यार, तो ये तो गलत चीज़ है। दूसरा है मेंस के डेट को लेकर के कि भैया मेंस का डेट मतलब उनतीस दिसंबर को होगा भी कि नहीं, क्योंकि कैलेंडर तो आप फॉलो कर नहीं रहे हो, कैलेंडर फॉलो हो नहीं रहा है, तो मेंस के डेट को लेकर के हम कंफर्म कैसे हो ले और कब होगा एग्जाम, कितना कब नहीं होगा, ये तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। आपका सिक्सटी एट्थ को लेकर के भी जो नोटिफिकेशन आना था अभी तक आ जाना चाहिए था, दिवाली से पहले नोटिफिकेशन आने की बात थी, आपका एग्जाम होने की बात थी जनवरी में, आठ जनवरी को, वो भी फेल हो गया। आपने दूसरा कैलेंडर निकाल दिया कि भैया बारह फरवरी को एग्जाम होगा, है ना। तो अब मेंस का डेट भी क्या आगे बढ़ेगा या वही रहेगा, आप फिक्स तो कीजिए, आपका कुछ फिक्स ही नहीं है। आदमी तैयारी कैसे करे, छात्र किस असमंजस में जी रहे हैं ये आपको पता है क्या? उसके बाद लैंग्वेज को लेकर के विभिन्न न्यूज़पेपर्स के हवाले से खबर आ रही है कि भैया आप G S one two Hindi में लिख सकते हो और ऑप्शनल चाहो तो इंग्लिश में लिख सकते हो, या फिर G S one two English में लिखो और ऑप्शनल चाहो तो हिंदी में लिख सकते हो, ऐसा बयान आया है, लेकिन कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो इसके रिगार्डिंग आया नहीं है। अब मान लिया कोई स्टूडेंट है जो कि जी एस पेपर वन और पेपर टू हिंदी में लिख सकता है, लिखना चाहता है और ऑप्शनल इंग्लिश में लिखना चाहता है, वो अपने ऑप्शनल की तैयारी हिंदी माध्यम से करे या अंग्रेजी माध्यम से करे, कुछ बता सकते हो आप? नहीं बता सकते ना। तो लैंग्वेज पर जो संशय है उसको भी आकर के क्लियर करना चाहिए। जो पहले से भी छात्र तैयारी कर रहे हैं वो हिंदी माध्यम में तैयारी करे या अंग्रेजी माध्यम में तैयारी करे, कौन सी किताब खरीदे, कौन से नोट्स खरीदे, कुछ फिक्स तो होना चाहिए। तो उनके सामने कितना बड़ा संकट है ये मेंस की तैयारी को लेकर के, आप समझ सकते हो? नहीं समझ सकते हो, आपको समझ में ही नहीं आता ये चीज़ें।
bpsc एकदम गुड़ गोबर करके रखी हुई है, छात्रों के भविष्य के साथ खेल रही है। और क्या कहे, अब एक <laughs> चार्ल्स डार्विन का कथन है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, मतलब जो फिट होगा वही सर्वाइव करेगा। तो अपने आप को bpsc के हिसाब से फिट बनाइए, नहीं तो सर्वाइव नहीं करना, सर्वाइव नहीं हो पाइएगा। यही bpsc सीधा रंगदारी पर उतर आई है। इसको कहते हैं क्या, रंगदारी तो खैर थोड़ा कठोर लफ्ज हो गया, लेकिन इसको कहेंगे मनमर्जी, मनमर्जी पर उतर आई है, छात्रों का ध्यान बिल्कुल नहीं रख रही है। एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया से आपने बोल दिया कि निगेटिव मार्किंग रखेंगे, भैया उस पर भी आ रहा हूं कि सिक्सटी एट्थ नोटिफिकेशन आया क्यों नहीं अभी तक, और नोटिफिकेशन आया आएगा भी तो क्या इसमें पैटर्न होगा, इस पर भी अभी तक संशय है। अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसके रिगार्डिंग में नहीं आया। मीडिया में आकर के आप बयान देते रहते हो, मीडिया के बयानों पर हम कितना भरोसा करें। सिक्सटी सेवेंथ एग्जाम को लेकर के भी तो आपने मीडिया में इतना सारा बयान दिया था, कोई भी बयान आपका काम नहीं आया। तो हम लोग मीडिया के बयानों पर, मीडिया के न्यूज़ पर कितना भरोसा करें कि पैटर्न क्या हो रहा है, निगेटिव मार्किंग क्या हो रही है, क्या नहीं हो रहा है, किस ही अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन की तैयारी करे स्टूडेंट, ये बहुत बड़ा सवाल है। और रिजल्ट जो है वो आज जारी नहीं हुआ। दैनिक जागरण की खबर आ रही है कि भैया आप जो है रिजल्ट जारी करने वाले हो पंद्रह तारीख को शाम में या सोलह तारीख को। अब ये भी खबर सही है कि नहीं है, इसकी भी प्रामाणिकता क्या है, कोई कुछ नहीं कह सकते। दैनिक जागरण पहले भी बहुत सारी खबरें छापता रहा है जो कि गलत सिद्ध हुआ। तो किस तरीके से छात्र असमंजस में रह करके तैयारी करेंगे और कितने परेशान हैं छात्र, इसका जवाब कौन देगा? bpsc को देना चाहिए ना। तो भैया अनुरोध है bpsc के चेयरमैन सर से और छात्रों से भी अनुरोध है कि भैया तैयारी तो करते रहिए, अपने अकॉर्डिंग मेंस का तैयारी में लगे रहिए। अगर आपको जरा भी लगता है, जरा भी लगता है बॉर्डर पर भी है और जरा भी आपको आशावादी हैं कि भैया मेरा हो जाएगा मेंस में, तो मेंस की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। फरवरी में एग्जाम है बारह फरवरी को, तो रुक जाइए रिजल्ट के लिए, और आपके लिए डेढ़ दो महीने का समय काफ़ी होता है पीटी की तैयारी के लिए। तो अभी मेंस की तैयारी कीजिए, मेंस की तैयारी करते रहिए लगातार, ठीक है। और पीटी की तैयारी जो है लास्ट एक दो महीने में कर लीजिएगा, तो यही बेस्ट रहेगा। और फिलहाल तो यही कहना चाहूँगा, आयोग से बहुत सारी शिकायतें हैं, सुझाव भी हैं और बहुत सारे सवाल भी हैं, लेकिन आयोग किसी की सुनता है नहीं, तो क्या ही कहा जा सकता है। बस वीडियो बना करके या फिर आप लोगों से बात करके अपनी खींच निकाल सकते हैं, अपनी जो भड़ास है वो निकाल सकते हैं और कुछ नहीं। तो चलिए ठीक है। अच्छा, कल मैंने कुछ वीडियो, मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कुछ सवाल बताए थे जिनके जवाब बदले जा रहे हैं। देखिए, प्रभात खबर के हवाले से एक ये न्यूज़ था कि आठ प्रश्नों के जवाब बदले गए हैं, ठीक है। अब मेरे जो bpsc में सोर्सेज हैं उनसे मैंने पता किया और उन्होंने आठ सवालों के बारे में मुझे बताया था और वही आठ सवाल मैंने आपके सामने रखे थे। तो सोर्स क्या होते हैं यह रिवील नहीं किया सकता। बहुत सारे छात्रों ने पूछा कि सोर्स क्या है आपका, तो सोर्स रिवील नहीं किया सकता। किस कोई भी मीडिया वाला हो, कोई भी यूट्यूब चैनल वाला हो, कोई भी इंसान हो, अपना सोर्स रिवील नहीं कर सकता, क्योंकि सोर्स रिवील हो जाएगा तो फिर बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं। तो सोर्स रिवील नहीं किया सकता, लेकिन इतना जरूर बता सकता हूँ कि जेन्युइन सोर्स था वो, ठीक है।
और उसमें से 90% सवाल तो सही है, बाकी 10% गलती भी हो सकती है। एनएसएसएस वाले सवाल पर जैसे आप लोगों ने उंगली उठाई तो उस पर भी ऑब्जेक्शन गया था, ठीक है, पहले भी ई था और अभी भी ई ही चुना गया है, जैसा मेरे सोर्स ने बताया। हो सकता है कि उसमें ई के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन चुन लिया हो। 100% सही कोई हो सकता है सोर्स, क्या नहीं हो सकता, 100% सही कोई भी सोर्स नहीं हो सकता। लेकिन अब इस बारे में गाली गलौज करना या फिर कमेंट में बदतमीजी करना ये ठीक नहीं लगता है। bpsc एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सिविल सेवक बनने के लिए आप तैयारी कर रहे हो, तो थोड़ा भाषा की मर्यादा रखा करो और पेशेंस रखा करो आप लोग, ठीक है। अब जब मुझसे पढ़ रहे हो तो थोड़ा सी <laughs> थोड़ी सी इज्जत तो करनी बनती है। टीचर मैं अपने आप को नहीं मानता, लेकिन कम से कम आपसे सीनियर स्टूडेंट तो हूँ, कुछ तो आपको सिखा रहा हूँ, कुछ तो आपको बता रहा हूँ। तो टीचर तो खैर मैं नहीं हूँ, गुरु भी नहीं कह सकता खुद को, लेकिन एक सीनियर होने के नाते थोड़ी सी इज्जत जरूर मिलनी चाहिए। और एक इंसान होने के नाते एक इंसान को दूसरे इंसान की इज्जत तो करनी ही चाहिए, भाषा की मर्यादा बिल्कुल रखनी चाहिए। और मैं आपको ब्लॉक कर दूं, निकाल दूं चैनल से, ये अच्छा नहीं लगता। या फिर आप कुछ मुझसे बोलो, मैं कुछ जवाब दूं, ये बहस वगैरह जो है ना ठीक नहीं लगता है। तो इन सब चीज़ों से बच करके रहिए। अपना फ्रस्ट्रेशन जरूर निकालिए, मुझ पर यदि निकालना चाहते हैं तो अपना फ्रस्ट्रेशन निकालिए, लेकिन आपके मन मुताबिक मैं सब कुछ बता दूं, Cut off बता दूं कि हाँ भैया 100 से नीचे Cut off रहेगा, 95 पर भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो ये वो कहते हैं ना, आपके मन की बात करना, वो मैं नहीं कर सकता। जो सच है, जो मुझे फील होता है, जो मुझे सही लगता है, मैं वही बोलूँगा। आपके मन मुताबिक हर चीज़ हो ये ज़रूरी नहीं है हमारे चैनल पर, ठीक है। तो आप हमारे चैनल से जुड़े हैं उसके लिए धन्यवाद। लेकिन यदि आपको लगता है कि मैं गलत बोलता हूं या फिर हम पर आपको विश्वास नहीं है तो आप चैनल छोड़ सकते हैं, आपकी मर्जी है, ये भी आपका लोकतांत्रिक अधिकार है, हम कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो में मैं चंद्रवर्धन लेता हूं आपसे इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।